हर किसीं की नीधें डार्की ने छूढँदी थी। आपि यूँ कहलेजे कि डार्की का स्टैनिंग अफतार देकर ऑ्おい क्यों पस डार्की डार्की ही कता हाता सब के दिरोथिमाग just अलन एमाध वस्सार क के इब द पस्टैनिंग चाहेंगे। इस सवाल के जवाब ने सुमेथ ने जल्दी से कान पर हाथ लगाते हुए कहा, ना बाबा ना, जो कौश्यूम डार्की की थी, जो फेशन सेंस डार्की का था, that was something else, मैं तो सोच भी नहीं सकता हूँ ऐसा कभी, मैंने लाइफ में ऐसे कपड़े पहने होंगे, या खरीदे भी जो उसने normally पहने है, या फिर जो उसकी है style थी, it was very cool, very different, but carry करना बहुत जारा difficult था, because time time पर color करना होता था, bleach करना होता था, side by side में कहीं भी जाता था, तो मुझे अपने बाल छुपा कर करके रखने होते थे, cap all time पहना होता था, क्योंकि किसी को भी कोई image ना दिख जाए, क भी जलक ना दिख जाए, कि मेरा क्या look होने वाला है, लेकिन by God grace, मैंने सोचा था कि कुछ महीने ही, मैं इस look को छुपाऊंगा, लेकिन 9 महीने, मैंने cap के साथ यते अच्छे से निकाले, कि कि किसी को मेरे upcoming look के बारे में कुछ भी पता नहीं चला, and I hide my look from everyone for 9 months very smartly, well ये बात तो बेकुल ठीक कहा, आपने जब आपने लोगों को दी थी जानकारी कि आप किसी special project के लिए कर रही है, तयारी, तब लोगों ने क्यास तो बहुत लगाए थे, कि आपका look ऐसा होगा, वैसा होगा, लेकिन आपका look ऐसा होगा, ये किसी ने नहीं सोचा था, लेकिन हमें तो डाकी का look, उनका dressing sense, उनके hairstyle काफी ज़्यादा पसंद आई, आपका क्या ख्याल हैगा, इस comment ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को like share करके चैनल को subscribe करना ना भूलें